Welcome dear student, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का राइज स्मार्ट के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। और आज हम लोग anology के बहुत बेहतरीन क्वेश्चंस करेंगे। ये वे क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्जामिनेशन में आपको पॉजिटिव एनर्जी देंगे, आपकी कंसेप्ट की क्लैरिटी हो जाएगी और समय समय पर जो बदलाव आ रहा है वो हमें जानना चाहिए। पहले अगर मैं बात कर रहा था anology की, तो anology के जो क्वेश्चंस होते थे बड़े आसान लेवल के होते थे, बट समय में इसका समय समय पर इसकी जो लेवल्स है वो बढ़ती चली गई। अभी जो लेटेस्ट पैटर्न पे क्वेश्चन आ रहे हैं जो आपको समझना बहुत जरूरी है वो हम लोग डिस्कस करेंगे। anology की बात करते हैं तो anology का मतलब होता है सिमिलर रिलेशनशिप, जो कि यहां पर आप देखेंगे, है ना। मेरा नाम अजय कुमार मिश्रा है, मुझे यहां पे 15 प्लस सालों का अनुभव है जो कि मैं आपसे शेयर करने आया हूं डियर। तो चलिए अपने शानदार सेशन को स्टार्ट करते हैं और कुछ बेहतरीन anology क्वेश्चन देखते हैं डियर। अगर मैं anology की बात करता हूं तो सिमिलर रिलेशनशिप, जैसे इस क्वेश्चन को ध्यान से देखो जरा, तो यहां पर एक anology है, मतलब ये तीन लेटर हैं और इन तीन लेटर से ये छह लेटर लिखे हैं मैंने। अब बताइए क्या रिश्ता है, ये तीन लेटर को छह लेटर में कैसे लिखा है? तो जैसे टी ई ए लिखा है और इसको मैंने यहां पर Z B D F S U लिखा है। कैसे लिखा है डियर, ध्यान से नोटिस करना डियर। देखो अगर हमने टी में वन माइनस किया तो एस आएगा और अगर टी में एक जोड़ा तो यू आएगा, मतलब एक कम किया एक जोड़ दिया। ऐसे ही ई में एक कम किया तो डी आएगा और ई में एक जोड़ दिया तो एफ आ जाएगा, ए में एक कम किया तो जेड आएगा और ई में एक जोड़ दिया तो बी आ जाएगा। तो पहले एक कम किया एक जोड़ा, एक कम किया एक जोड़ा, एक कम किया एक जोड़ा। तो ऐसे ही आर आई ओ लिखा है, तो पहले ओ में हम लोग एक घटाएंगे तो एन लिखेंगे और ओ में एक जोड़ेंगे तो पी लिखेंगे 100%। आई में एक घटाएंगे तो एच लिखेंगे और एक जोड़ेंगे तो जे लिखेंगे, आर में एक घटाएंगे तो क्यू लिखेंगे और अगर आर में एक जोड़ेंगे तो एस लिखेंगे। So yes, N P H J Q S is my correct answer. समझ में आया? तो लेटर्स की प्लेस वैल्यू देखी डियर आपने, कैसे उसने एक घटाया एक जोड़ा एक घटाया एक जोड़ा एक घटाया एक जोड़ा। बहुत प्यारा anology क्वेश्चन था, समझ में आया? तो ऐसा लेटर के मोमेंट के बेस्ड anology क्वेश्चन आ सकते हैं। तो आपको लेटर्स याद होने चाहिए, उनकी प्लेस वैल्यू याद होनी चाहिए, तब आप जल्दी से ऐसे क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। जैसे मान लो एक और क्वेश्चन की हम लोग बात करते हैं, यहाँ पर बहुत प्यारा सिमिलर रिलेशनशिप का बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अगर मैं यहाँ पर आर्टिस्ट की बात करता हूँ, कलाकार की बात करता हूँ, तो जिसपे वो मूर्ति बनाता है उसे हम लोग कैनवास कहते हैं, है ना डियर। जिसपे वो काम करता है कलाकार, जो एक तरीके से पेंटिंग करेगा, कुछ भी करेगा तो वो कैनवास पे करेगा। वैसे ही एक मूर्तिकार जो है वो पत्थर पे काम करेगा। यस, इस सवाल का जो सही जवाब है वो सी ऑप्शन होगा। समझ में आया क्या? आई होप आपको क्लैरिटी हुई होगी। तो जो रिश्ता यहां था वही रिश्ता यहां पर भी होगा। कलाकार का रिश्ता कैनवास से है तो मूर्तिकार का जो रिश्ता होगा वो पत्थर से होगा, स्टोन से होगा। क्लियर हुई बात? बहुत बढ़िया आइडिया। चलो आगे बढ़ते हैं। एक बहुत प्यारा नंबर्स के ऊपर क्वेश्चन है। जैसे अगर ध्यान से आप नंबर्स को देखें तो 19 और 18 लिखा है तो 25 और क्वेश्चन मार्क है। मैं एक चैलेंज दे रहा हूं, बहुत प्यारा क्वेश्चन है डियर, अगर आप ध्यान से नोटिस करें तो देखो 19 को 18 कैसे किया, तो 19 का स्क्वायर 361 होता है, उस 361 का आपस में गुणा कर दिया, 3 गुणे 6 गुणे 1 का मतलब 18 हो जाएगा। इस तरीके से 19 को 18 लिखा है। ऐसे ही 25 के साथ भी हम लोग करेंगे तो 25 का स्क्वायर 625 होता है, तो 6 गुणे 2 गुणे 5, 6 गुणे 2 का मतलब 12, 12 पंचे 60। सो यस, इस सवाल का जो सही उत्तर होगा वो बी ऑप्शन होगा। समझ में आया क्या? बहुत प्यारा लॉजिक क्वेश्चन था, सिमिलर रिलेशनशिप समझ में आया ना डिया? चलो जैसे इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से दो डिया फटाफट से। जैसे आपके पास ये वर्ड है और उसको मैंने ये लिखा है, कैसे लिखा है डिया? मेरे पास वर्ड क्या है, N I C E, clear डिया? और उसको मैंने यहां पे क्या लिखा है, M O H J B D D F, है ना। अब बताओ कैसे लिखा दिया, क्या सो, सोच है यहां पर, एन माइनस वन एम और N plus one O, I minus one H, I plus one J, है ना, C माइनस वन बी और C plus one D, E minus one D और ई प्लस वन एफ, है ना। ऐसे ही हमारे पास एक वर्ड है लेजी और उसके साथ भी यही लॉजिक लगाएंगे, मतलब एक कम करेंगे एक जोड़ेंगे, एक कम करेंगे एक जोड़ेंगे। तो बताइए एल माइनस वन करेंगे तो मेरा कौन आएगा, के आएगा, और एल प्लस वन करेंगे तो एम आएगा। ए माइनस वन जेड और A plus one B, Z minus one Y और जेड प्लस वन ए हो जाएगा, वाई माइनस वन हमारा एक्स और वाई प्लस वन जेड हो जाएगा। So yes K M Z B Y A, yes यहां पे ऑप्शन नहीं है, है ना, के एम इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है, yes K M Z B Y A Z A X Z, yes इस सवाल का जो सही उत्तर है वो है D option. Yes K M, yes L में एक घटाओगे तो एल के आएगा और अगर एल में एक जोड़ोगे तो एम आएगा। A minus one Z, A plus one B, Z minus one Y and Z plus one A, Y minus one X, Y plus one Z. So yes इस सवाल का जो सही उत्तर है वो है डी ऑप्शन। समझ में आया डिया? चलो डिया आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं। ध्यान से देखो जरा इस क्वेश्चन को। तो यहां पर पी आई जी है ना डिया, आपके पास एक वर्ड लिखा है पी आई जी और उसको यहां पे क्या लिखा है, पी आई जी को यहां पर हमने O Q H J F H लिखा है। पी आई जी को मैंने यहां पर O Q H J एफ ओ एच लिखा है। क्या कैसे लिखा है डियर, ध्यान से नोटिस करो। तो देखो O माइनस वन करेंगे तो P आएगा और O प्लस वन Q हो जाएगा, I माइनस वन H हो जाएगा और I प्लस वन J हो जाएगा। यस, और ऐसे ही G माइनस वन F O, G में अगर हम लोग एक कम करेंगे तो F आएगा, G में अगर एक कम करेंगे तो F आएगा और G में एक जोड़ देंगे तो H हो जाएगा। ऐसे ही के I am के साथ भी हो रहा है और ऐसे ही एल ई डी के साथ भी होगा। इसका मतलब L में पहले एक कम करेंगे तो हमारा क्या आएगा, K आएगा, और अगर L में एक जोड़ देंगे तो हमारा कौन आ जाएगा, M हो जाएगा। सो के एम करके स्टार्टिंग होगी, इसमें नहीं, इसमें नहीं, इसमें नहीं। This is correct answer, but हम चेक भी करेंगे। E माइनस वन डी होता है और E प्लस वन एफ होता है, D माइनस वन सी और D plus one E. So yes, इस सवाल का सही उत्तर ए ऑप्शन, एक कम किया एक जोड़ा, एक कम किया एक जोड़ा, एक कम किया और एक जोड़ा। समझ में आया डियर? सो ऐसे ही क्वेश्चन आपको एग्जामिनेशन हॉल में देखने को मिलेंगे डियर। समझ में आई बात? तो ऐसे एनालॉगिक क्वेश्चन आप लोग आई होप कर सकते हैं डियर। चलो जल्दी से बताओ इस सवाल का सही उत्तर कौन सा ऑप्शन होगा। बहुत प्यारा क्वेश्चन है डियर। जैसे आपके पास एक ये वर्ड है और उसको मैंने ऐसे लिखा है, क्या लॉजिक है डियर? तो यहां पर पी आई आर है ना dear, P I R A T E लिखा है डियर, और इसको मैंने यहां पर लिखा है पी ई आई है ना टी आर ए। तो क्या लॉजिक है डियर? इसका लॉजिक ये है कि हमने एक लेफ्ट से उठाया और फिर एक लेटर राइट से उठाया, पहला लेफ्ट फिर राइट, है ना डियर, फिर हमारा दूसरा लेफ्ट यस और फिर दूसरा राइट, है ना डियर, ध्यान से नोटिस करो, फिर तीसरा लेफ्ट और फिर तीसरा राइट, ऐसे है ना डियर। तो जैसे हमारे पास ये वर्ड लिखा है, वर्ड हमारे पास लिखा है P H Y S I Q U E, है ना डियर। तो हम पहले एक लेटर उठाएंगे लेफ्ट से, तो पहले पी उठाएंगे और राइट से हम लोग ई उठाएंगे, फिर लेफ्ट से हम लोग एच उठाएंगे और राइट से हम लोग यू उठाएंगे, फिर हम लोग वाई उठाएंगे और राइट से हम लोग क्यू उठाएंगे, फिर लेफ्ट से हम लोग एस उठाएंगे और राइट से हम लोग आई उठाएंगे। So yes, P E H U Y U S I is my correct answer. कौन सा ऑप्शन है, ध्यान से देखो, P E H U Y Q S I. Yes, इस सवाल का सही उत्तर बी ऑप्शन। समझ में आया डियर? आई होप आप ऐसे क्वेश्चन पक्के से सॉल्व कर सकते हैं। सो, ये आ, आज की क्लास के लिए इतना ही डियर। हम लोग नेक्स्ट क्लास में और शानदार क्वेश्चंस करेंगे। मेरा रेगुलर सेशन होता है सुबह नौ बज के पंद्रह मिनट पे। अगर आपने उसको रेगुलरली वॉच कर लिया तो आपकी reasoning हंड्रेड परसेंट और बेहतर हो जाएगी, ठीक है डियर। तो मेरा रोज सेशन देखो सुबह नौ बज के पंद्रह मिनट पे, और इस क्लास से कंप्लीट होने के बाद प्लीज कमेंट कीजिएगा कि आपको और कौन सा टॉपिक चाहिए और कौन से शानदार क्वेश्चन चाहिए dear. So thank you dear all, take care.